Assalamu alaikum viewers, कैसे हैं आप सब, welcome back to my channel, आज हम बनाने जा रहे हैं, snack time, easy bread pizza without oven, तो चलिए देखते हैं, हम इसको कैसे बनाते हैं, और क्या-क्या चाहिए हैं, इसके लिए मैंने two slice bread लिए है, pizza sauce लिया है, as required, capsicum लिया है, mix, garlic sauce लिया है, motodella लिया है, cheddar cheese लिया है, italian seasoning लिया है, क्यूंकि इसमें सारे herbs अवेलिबल होते हैं, जो pizza या pasta sauce के लिए चाहिए है, और mozzarella cheese लिया है, आप इसके इलावा और भी toppings आड़ करणे, सकते हैं, जो आपको और आपके बच्चों को पसंद हो, सबसे पहले हमें, पैन को preheat करना है, बिल्कुल हलकी आँच पे, और इसको cover कर देना है, और बिल्कुल seal कर देना है, चले चलते हैं, पीजा प्रिपेर करने के लिए, इसके लिए मैंने सबसे पहले, पीजा sauce लगाई ही है, ब्रेट पे, उसके बाद मैंने गार्लिक सॉस या आप जाहे तो मायनीज भी आड़ कर सकते है, फिर इसमें मुजरिला चीज आड़ की है, इसके बाद मैंने dice, mix, capsicum डाल रहे हैं, आप चाहे तो olives भी डाल सकते हैं, या आपके पसंद की कोई भी veggies डाल सकते हैं, अब इस पे मैंने अड़ किये हैं मुजरिला, आप चाहे तो sausages भी आड़ कर सकते हैं, या सलामी आड़ कर सकते हैं, या कोई भी topping आपको पसंद है, वो आड़ कर ले, इसके बाद मैंने एंड में डाल दिया था मुजरिला चीज, और अगर आपके पास मुजरिला चीज नही हैं तो आप सलाइस चीज भी आड़ कर सकते हैं, इसलिए मैंने एक में मोजरेला एड़ की हैं और एक में सलाइस चीज आड़ की हैं, अड़ अड़। मैंने ये इतल्याट अड़ कर दिया था पैन अब प्री हीट हो गया है अब ये पीजा ब्रेट डालने से पहले मैंने हलका सा बटर आड़ कर दिया था ताकि टेस्ट भी अच्छा आए और थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए आपका ब्रेट पीजा सिंप्ली हमने ब्रेट पीजा पैन में रख देने हैं और इसको कवर कर देना है अंटिल दे चीज इस मेल्टेद इनको सबसे लो फ्लेम में रखना है और तकरीबन 5-10 मिनिट्स तक के लिए पकाना है जब तक के आपकी चीज मेल्ट नहीं है यह देखे हमारे ब्रेट पीजा रेडी हो गए है आप देख रहे हैं चीज भी मेल्ट हो गई है और हलके से क्रिस्पी भी हो गए है यह देखे हमारे यमी ब्रेट पीजा रेडी हो गए है और बचों को तो बहुत पसंद आएंगे I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी तो जरूर आप मेरे चैनल को like करे, subscribe करे, comment करे, share करे and don't forget to press the bell icon and follow me on instagram at goharandmom till then see you, take care, bye bye, Allah Hafiz